हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने एक नया टॉपिक स्टार्ट किया था कि साधारण नमक से कौन कौन से रासायनिक पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं। और उसमें सबसे पहला हमने पढ़ा था सोडियम हाइड्रोक्साइड, कि साधारण नमक के जलीय विलयन से जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो उससे हमें क्या मिलता है? उससे हमें मिलता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। और ये उस अभिक्रिया के लिए रासायनिक समीकरण था, सोडियम हाइड्रोक्साइड का जलीय विलयन, इसमें से विद्युत धारा गुजारने पर हमें मिलता है सोडियम हाइड्रोक्साइड और साथ में क्लोरीन गैस और हाइड्रोजन गैस। ठीक है, और मैंने आपको ये भी बताया था कि इन तीनों के काफ़ी ज़्यादा उपयोग हैं। एक तो इन तीनों के अपने अपने ही काफ़ी यूजेस हैं, खुद भी ये काफ़ी चीज़ों के काम आते हैं, कई तरह से हमारे काम आते हैं, लेकिन इनसे कई और रासायनिक पदार्थ भी बनाए जा सकते हैं। तो साधारण नमक से जो हमें ये तीन पदार्थ मिले, रासायनिक पदार्थ, इन तीनों का उपयोग और रासायनिक पदार्थ बनाने के लिए किया जाता है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि इस अभिक्रिया का नाम है क्लोर क्षार प्रक्रिया, क्योंकि इसमें एक तो क्लोरीन गैस का उत्पादन हो रहा है। ठीक है, आप देख रहे हो कि यहाँ पर एक तो क्लोरीन गैस बनी है और ये बना है सोडियम हाइड्रोक्साइड, और सोडियम हाइड्रोक्साइड एक क्षारक है जो कि जल में घुलनशील है, इसलिए इसको क्षार भी कहते हैं। ठीक है, तो इस क्योंकि इस अभिक्रिया में क्लोरीन और क्षार का उत्पादन हो रहा है, इसलिए इसको क्लोर क्षार प्रक्रिया कहा जाता है। तो अब हम ये पढ़ेंगे कि आगे जो हमारे टॉपिक्स हैं उनमें हम देखेंगे कि किस तरह से हम सोडियम क्लोराइड से यानी कि साधारण नमक से और रासायनिक पदार्थों का निर्माण कर सकते हैं। और इसके अलावा ये जो तीन हमें यहाँ से रासायनिक पदार्थ प्राप्त हुए हैं क्लोर क्षार प्रक्रिया से, इनका कैसे यूज़ करके हम दूसरे रासायनिक पदार्थों को प्राप्त कर सकते हैं विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा। तो इस कड़ी में हम सबसे पहला जो हमारा है वो हम पढ़ेंगे विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण क्या है? विरंजक चूर्ण जिसको कि इंग्लिश में आपने सुना होगा इसका नाम, इंग्लिश में तो काफ़ी सुना होगा, ब्लीचिंग पाउडर। ठीक है, और ब्लीचिंग पाउडर का काम क्या होता है? ब्लीचिंग पाउडर का काम होता है दाग धब्बे हटाना। कई पदार्थों से ये दाग, कई वस्तुओं से दाग धब्बे हटाने के लिए ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ किया जाता है। ठीक है, कपड़ों से भी हटाने के लिए। आप इसके प्रयोग भी, उपयोग भी आगे पढ़ोगे कि इसके और क्या-क्या उपयोग हैं ब्लीचिंग पाउडर के। पहले हम इसकी अभिक्रिया पढ़ते हैं कि जिस अभिक्रिया के द्वारा ये बनता है। तो इसके लिए ये बनता कैसे है? ये बनता है जब शुष्क बुझे हुए चूने पर क्लोरीन गैस गुजारी जाती है। जब शुष्क बुझे हुए चूने से क्लोरीन गैस गुजारी जाती है, या हम आसान शब्दों में कह सकते हैं कि जब शुष्क बुझे हुए चूने की अभिक्रिया क्लोरीन के साथ करवाई जाती है तो हमें विरंजक चूर्ण प्राप्त होता है। विरंजक चूर्ण को मैंने आपको बता दिया, ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। विरंजक का मतलब ही क्या होता है? विरंजक का मतलब होता है दाग धब्बे हटाने वाला, यानी कि सफाई करने वाला। ठीक है, तो ये सफाई करने के काम आता है।
ये यहाँ पर आप इसको ध्यान से पढ़ना। आप जानते हैं कि जलीय सोडियम क्लोराइड यानी कि लवण, साधारण साधारण नमक है ये और ये लवण होता है। इसके विद्युत अपघटन से क्लोरीन का निर्माण होता है। इस क्लोरीन गैस का उपयोग विरंजक चूर्ण के उत्पादन के लिए किया जाता है, यानी कि इस क्लोरीन गैस का उपयोग हम विरंजक चूर्ण बनाने के लिए करते हैं। जब शुष्क बुझा हुआ चूना इस पर से क्लोरीन गैस की अभिक्रिया करवाई जाती है इसके साथ, तो विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है। विरंजक चूर्ण का सूत्र ये है। आपको ये याद रखना है ज़रूर, क्योंकि ये एग्ज़ाम्स में, हरियाणा बोर्ड के एग्ज़ाम्स में तो ये आता ही है, जिसमें कि पूछा जाता है आपसे कि विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है। तो ये विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है और ये किस प्रकार से बनाया जाता है उसके लिए रासायनिक अभिक्रिया लिखो। तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र आप ये लिखोगे, ठीक है, और उसकी रासायनिक अभिक्रिया उसके उत्पादन की वो ये है। तो आपको ये अच्छे से करनी है। रस, अब इसमें शुष्क बुझा हुआ चूना है, तो अब हम इसको बुझा हुआ चूना क्यों कह रहे हैं? एक बिना बुझा हुआ चूना भी होता है, तो मैं आपको दोनों के बारे में बताती हूँ, बुझा हुआ चूना और बिना बुझा हुआ चूना। तो सबसे पहले मैं आपको बना, बताती हूँ बिना बुझा हुआ चूना। अब आपको पता है ना कि अगर कोई चीज़ में आग लग जाती है तो आग बुझाने के लिए हम उस पर क्या डालते हैं? आग बुझाने के लिए हम उस पर पानी डालते हैं, ठीक है। तो अब आप देखो बिना बुझा हुआ चूना क्या है, ये है बिना बुझा हुआ चूना, ठीक है। अगर इसको जल में मिला दिया जाता है, इसको जल में मिलाने से बनता है ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और इसको बोलते हैं बुझा हुआ चूना। ये बिना बुझा हुआ चूना कैल्शियम ऑक्साइड, और ये बिना बुझा हुआ चूना जो बिना बुझे हुए चूने को जल में डालने पर प्राप्त होता है वो है बुझा हुआ चूना। मैं आपको ये इसलिए बता रही हूँ अभिक्रिया, क्योंकि आपको जो है ना एक हिंट मिल जाए कि बिना बुझा हुआ चूना जो है उसमें हाइड्रोजन नहीं होगा कहीं पे भी, क्योंकि जब उसमें जल डालेंगे तो जल का हाइड्रोजन उसमें जाएगा, ठीक है। जब बिना बुझे चूने को पानी में डाल देते हैं तो वो बुझ जाता है और ये बन जाता है, ठीक है। ये सिर्फ आपको एक हिंट दे रही हूँ मैं, इस तरह से आप इसको याद रख सकते हो। दोनों का सूत्र काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिना बुझा हुआ चूना का भी और बुझा हुआ चूना का भी। तो अब मैं आपको जो हम मेन कर रहे हैं विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण की अब भी उत्पत्ति कैसे होती है, उसका उत्पादन कैसे होता है, वो भी आपकी रासायनिक अभिक्रिया दी हुई है कि जब हम शुष्क बुझे हुए चूने की अभिक्रिया क्लोरीन गैस से करवाते हैं तो हमें विरंजक चूर्ण प्राप्त होता है, और विरंजक चूर्ण का सूत्र है C A O C L two. थोड़ा सा ही फ़र्क है इसके सूत्र से, सिर्फ ये आपने ब्रैकेट हटा देना है, ठीक है, और एच की जगह सी एल लगा देना है। इसमें से आपने ब्रैकेट हटा के दोनों एच की जगह सी एल लगा देना है। ये है विरंजक चूर्ण का सूत्र, ठीक है। ये तो हो गई विरंजक चूर्ण का उत्पादन के लिए रासायनिक अभिक्रिया। और इसके बाद विरंजक चूर्ण के हम उपयोग पढ़ते हैं।
वस्त्र उद्योग में सूती एवं लिनन, ये सूती कपड़ा होता है ना, जैसे लिनन लिनन भी एक कपड़ा होता है, आप जानते होंगे। वस्त्र उद्योग में सूती और लिनन के विरंजन के लिए, ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमारा कोमा आएगा। वस्त्र उद्योग में प्रयोग किया जाता है इसका सूती और लिनन के विरंजन के लिए। कागज़ की फैक्ट्री में भी उपयोग किया जाता है इसका, लकड़ी के मज्जा एवं लॉन्ड्री में साफ कपड़ों के विरंजन के लिए, ठीक है। कागज़ की फैक्ट्री में लकड़ी के मंजा मज्जा के विरंजन के लिए। आप इसको पूरा अगर हम पढ़ेंगे ना, जैसे ये पढ़ा वस्त्र उद्योग में सूती एवं लिनन के विरंजन के लिए, तो अगले को आप पढ़ोगे कि कागज़ की फैक्ट्री में लकड़ी के मज्जा के विरंजन के लिए, और तीसरा लॉन्ड्री में साफ कपड़ों के विरंजन के लिए, ठीक है। कपड़े साफ कर देते, जब कपड़े धो रहे होते हैं लॉन्ड्री में, तो अगर दाग धब्बे रह गए हैं तो ब्लीचिंग पाउडर का विरंजक चूर्ण का प्रयोग करके उन दाग धब्बों को हटाया जाता है। और वस्त्र उद्योग में जहाँ पर कपड़ा बनाया जाता है सूती या लिनन, वहाँ पर भी कपड़ों को साफ करने के लिए विरंजक चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। और कागज़ की फैक्ट्री में लकड़ी के मज्जा, कागज़ किससे मिलता है आपको पता है, पेड़ से मिलता है ना कागज़। तो जो लकड़ी की मज्जा होती है, जो लकड़ी का गूदा होता है, उसको कलरलेस, उसको वाइट करने के लिए, क्योंकि पेपर तो हमें वाइट चाहिए, ठीक है, अगर पेपर वाइट नहीं होगा तो लिखा हुआ नहीं दिखेगा, तो उसके जो लकड़ी की जो मज्जा होती है, लकड़ी का जो गूदा होता है, उसमें से कलर हटाने के लिए विरंजक चूर्ण का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है, कई रासायनिक उद्योगों में एक उपचायक के रूप में। बहुत सारे रासायनिक उद्योग होते हैं जहाँ पर रासायनिक पदार्थ, रासायनिक यौगिक बनाए जाते हैं, वहाँ पर उपचायक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। और उपचायक क्या होते हैं ये आप फर्स्ट चैप्टर में, यानी कि रासायनिक अभिक्रिया एवं रासायनिक समीकरण में आप इसके बारे में पढ़ चुके होंगे, उपचयन अपचयन अभिक्रिया जो होती हैं। इसके बाद तीसरा इसका प्रयोग उपयोग है पीने वाले जल को कीट जीवाणुओं से मुक्त करने के लिए। तो आपने क्लोरीन का भी उपयोग पढ़ा था। क्लोरीन का उपयोग क्या होता है कि वो जल की स्वच्छता के लिए ज़रूरी होता है, कीटाणुनाशक के रूप में प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल वैसे ही ब्लीचिंग पाउडर को भी यूज़ कर सकते हैं जल में से जीवाणु हटाने के लिए। जब ये जो ब्लीचिंग पाउडर होता है ना, इसमें से क्लोरीन की काफ़ी स्मेल आती है, क्योंकि इसमें क्लोरीन है ना, आपने अभी इसका फॉर्मूला देखा C A O C L two, तो इसमें क्लोरीन है ये, इसलिए इसमें से क्लोरीन की काफ़ी स्मेल आती है, ठीक है। और वैसे ही एक एक्स्ट्रा उसके लिए बता रही हूँ कि विरंजक चूर्ण जो होता है ना, अगर आप इसको रख देते हो काफ़ी टाइम के लिए तो इसमें से क्लोरीन धीरे धीरे करके उड़ जाती है, इसका प्रभाव जो है फिर इसलिए कम हो जाता है। इसके बाद ये हमने पढ़ा विरंजक चूर्ण कैसे बनाया जाता है और इसके उपयोग क्या हैं। अब हम बेकिंग सोडा के बारे में पढ़ेंगे। बेकिंग सोडा का नाम तो आपने इस चैप्टर में कई बार सुना है। बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा।
या हम कहते हैं खाने का सोडा, ठीक है। बेकिंग सोडा का उपयोग, अब आप जब इसके बारे में पढ़ोगे ना तो आपको कई सारी चीज़ें याद आ जाएंगी, खाने की याद आ जाएगी, क्योंकि इस, इसका यूज़ होता कहाँ है, खाने में ही होता है। बेकिंग सोडा का उपयोग आमतौर पर रसोई घर में स्वादिष्ट खस्ता पकोड़े आदि बनाने के लिए किया जाता है। जब पकोड़े बनाते हैं तो जो बेसन का घोल होता है उसमें ये डालते हैं ताकि जो पकोड़े हैं वो खस्ता बने और फूले हुए बने। कभी-कभी इसका उपयोग खाने को शीघ्रता से पकाने के लिए भी किया जाता है। आपने सुना होगा कि जब चने उबालते हैं तो सोडा डाल देते हैं जिससे वो जल्दी उबल जाते हैं, ठीक है। इस यौगिक का रासायनिक नाम, अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है, ये तो आपको पता है सब, बेकिंग सोडा का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। मेन चीज़ क्या है इसमें, मेन ये है बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम और उसका सूत्र, ठीक है। तो इसका रासायनिक नाम है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। देखो इसका रासायनिक नाम जो है ना, इसके सूत्र से ही याद हो जाएगा आपको, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। तो ये सूत्र भी लिख दिया हमने इसका और नाम भी आ गया, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है इसका रासायनिक नाम और ये इसका सूत्र है। इसको बनाने में सोडियम क्लोराइड का उपयोग एक मूल पदार्थ के रूप में किया जाता है। जब हमने विरंजक चूर्ण पढ़ा तो हमने देखा विरंजक चूर्ण बनाने के लिए सोडियम क्लोराइड से जो क्लोरीन गैस मिली थी उसका उपयोग किया गया, लेकिन यहाँ बेकिंग सोडा बनाने के लिए सीधा सोडियम क्लोराइड का यूज़ किया जाता है। तो ये अभिक्रिया है, आपको ये अभिक्रियाएं ज़रूर याद रखनी है अच्छे से। जो भी आप रासायनिक पदार्थ पढ़ रहे हो उनके नाम, उनका सूत्र और उनकी रासायनिक अभिक्रिया जिससे कि वो उनको बनाया जाता है, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं इसके अंदर, ठीक है। इसलिए आपको ये अभिक्रिया भी याद करनी है जिसमें कि जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि बेकिंग सोडा है, जब वो कैसे बनता है, जब सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में से कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया NH3 होता है अमोनिया, इन तीनों गैसों के साथ, दोनों गैसों के साथ सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन की अभिक्रिया करवाई जाती है तो हमें ये दो पदार्थ प्राप्त होते हैं। ये है अमोनियम क्लोराइड, आप देखो नीचे नाम भी दिया हुआ है, और ये है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है। तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का नाम है ना, एक मैं चीज़ आपको और बताऊंगी, इसका नाम कई जगह सोडियम बाइकार्बोनेट भी लिखा हुआ होता है, तो दोनों ठीक हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट भी और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट एक ही बात है, ठीक है। तो आप दोबारा से ये अभिक्रिया देखो, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन की अभिक्रिया जब कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया गैस के साथ करवाई जाती है तो अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड का सूत्र भी याद कर लेना N H four C L, और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि बेकिंग सोडा प्राप्त होता है। ठीक है, और आपको याद होगा बेकिंग सोडा का मैंने पहले भी बताया है आपको पिछली वीडियो में, पिछली से जो पिछली वीडियो थी उसमें भी हमने किया था, जिसमें हमने लवण के प्रकार के बारे में पढ़ा था कि लवण जो है वो कैसे प्राप्त होते हैं और उनसे उस पर डिपेंड करता है कि लवण क्षारकीय होगा, अम्लीय होगा या उदासीन होगा। और आपने पढ़ा था कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है वो एक क्षारकीय लवण है, क्योंकि वो प्राप्त होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड और किससे प्राप्त होता है, जो बेकिंग सोडा है सोडियम हाइड्रोक्साइड और कार्बोनिक अम्ल से प्राप्त होता है, जो कि एक दुर्बल अम्ल है। सोडियम हाइड्रोक्साइड प्रबल अम्ल है, जबकि कार्बोनिक अम्ल एक दुर्बल अम्ल है। ठीक है, तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के पीएच का मान हम जांच कर सकते हैं। इसकी पीएच जो है ना काफ़ी दुर्बल क्षारक है ये। आप अगर इसका जलीय विलयन बनाकर उसमें पीएच पत्र डालोगे तो उसके रंग में जो परिवर्तन होगा वो आपको बताएगा कि इसकी पीएच आठ साढ़े आठ तक होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती है। ठीक है, तो इसका उपयोग अम्ल को उदासीन करने में भी किया जाता है। और उदासीनीकरण अभिक्रिया जब मैंने आपको पढ़ाया था तो मैंने यही उपयोग किया था, आपको याद होगा मैंने बेकिंग सोडा का घोल बनाया था और उसकी उदासीनीकरण अभिक्रिया सिरका यानी कि एसिटिक अम्ल के साथ दिखाई थी। तो इसलिए आप इसको अच्छे से समझ सकते हो कि इसका उपयोग अम्ल को उदासीन करने में भी किया जाता है और ये एक दुर्बल क्षारीय लवण है। खाना पकाते समय, अब खाना बनाने के लिए इसका यूज़ क्यों करते हैं हम, ये चीज़ों को फुला क्यों देता है? जो बेकिंग सोडा है वो चीज़ों को फुलाता क्यों है? क्योंकि ये अभिक्रिया होती है। जब इसको गर्म किया जाता है ना, आप जब आटा गूंद रहे हैं, गूँथ रहे हैं, जैसे कि आपने बेसन का घोल बनाया, उसमें आपने क्या किया, बेकिंग सोडा डाल दिया थोड़ा सा, ठीक है। जब वो घोल तेल में जाएगा तो वो गर्म होगा और उसमें जो बेकिंग सोडा है वो भी गर्म होगा। बेकिंग सोडा जब गर्म होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है और ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है अंदर भर जाती है और वो फूल जाती है। वो वस्तु जो भी खाने की वस्तु आप बना रहे हैं जिसमें आपने सोडा डाला था, जब आपने उसको गर्म किया तो गर्म करने पर ये अभिक्रिया होगी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से सोडियम कार्बोनेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का निर्माण होगा और यही कार्बन डाइऑक्साइड गैस उन खाने की वस्तुओं को फुलाने के काम आती है। ठीक है, सोडियम ये अभिक्रिया भी आपको याद करनी है कि क्या होता है जब बेकिंग सोडा को गर्म किया जाता है। इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है।
सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का और कहाँ कहाँ यूज़ होता है हमारे घर में? एक तो ये घर में नहीं है, ये तो वैसे ही यूज़ होता है इसका बेकिंग पाउडर बनाने में। आपने सुना होगा कि कई बार जो है ना, अगर आप कभी कुछ खाना पकाने के बारे में सीखते हैं, कोई नई चीज़ बनाने के बारे में सीख रहे हैं तो आप देखते हैं कहीं पर तो बेकिंग सोडा डालते हैं, कहीं पर वो बेकिंग पाउडर डालते हैं। तो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर, सुनने वाले को लगता है कि ये दोनों चीज़ें सेम ही होंगी, क्योंकि बेकिंग सोडा या वो सोडा, बेकिंग सोडा जो होता है वो भी पाउडर की तरह से होता है, तो उसी को ही शायद बेकिंग पाउडर बोला जा रहा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जो बेकिंग पाउडर होता है वो बेकिंग सोडा से बनता है। बेकिंग सोडा और साथ में एक अम्ल है, दुर्बल अम्ल है, टार्टरिक अम्ल, उसको मिलाया जाता है। उन दोनों को मिलाने से बेकिंग पाउडर बनता है। ये देखिए आप, इसमें ये दिया है बेकिंग पाउडर बनाने में जो कि बेकिंग सोडा और टार्टरिक अम्ल जैसे एक मध्य मंद खाद्य अम्ल का मिश्रण। ये खाद्य अम्ल है, ये भोजन, ये पदार्थों में मिलता है। टार्टरिक अम्ल जो है ना, ये कई पदार्थों में पाया जाता है, ये अंगूर में मिलता है टार्टरिक अम्ल जो है, ठीक है। जब बेकिंग मतलब मिलता क्या होता ही है उसके अंदर, तो उससे भी प्राप्त कर सकते हैं और इसको बना भी सकते हैं। जब बेकिंग पाउडर को गर्म करते हैं, अभी आपने देखा कि जब हमने बेकिंग सोडा को गर्म किया तो कार्बन डाइऑक्साइड निकली, लेकिन बेकिंग सोडा के साथ कोई अम्ल नहीं था, ठीक है। लेकिन जब अब क्या है, बेकिंग सोडा के बेकिंग सोडा जो है उसके साथ अम्ल भी है अब, और अम्ल में क्या होते हैं, एच आयन होते हैं, इसलिए यहाँ एच आयन दिखाया हुआ है, अम्ल नहीं दिखाया हुआ, ठीक है। ये एच आयन कहाँ से आए, टार्टरिक अम्ल से आए। जब बेकिंग सोडा को गर्म किया जाता है जिसमें कि अम्ल भी है, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही निकलती है यहाँ पर भी। लेकिन ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होती है। बेकिंग पाउडर का उपयोग वहाँ करते हैं जहाँ पर कि ज़्यादा फुलावट चाहिए, ठीक है, ज़्यादा जहाँ पर फुलाना है वह चीज़ों को, खाने की चीज़ों को, वहाँ पर बेकिंग पाउडर का उपयोग करते हैं। जहाँ कम फुलाना है वहाँ पर बेकिंग सोडा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये अम्ल होता है ना, इसके अंदर वो ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। तो ये अभिक्रिया भी आप याद रख सकते हो। इसके बाद ये तो हो गया हमारा बेकिंग पाउडर बनाने में बेकिंग सोडा का उपयोग। और आपको पता ही है बेकरी की जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सबको बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। अब ये जो अभिक्रिया आपने पढ़ी अभी, ये अभिक्रिया क्या थी जो आपने अभी पढ़ी है, वो है जो बेकिंग सोडा था बेकिंग पाउडर में, बेकिंग पाउडर में एक तो ये है बेकिंग सोडा और साथ में एच I N है जो कि टार्टरिक अम्ल से आए हैं। इनको दोनों को जब गर्म, इनके मिश्रण को यानी कि बेकिंग पाउडर को गर्म किया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है, साथ में जल और लवण बनता है।
ठीक है, तो अब ये देखो आप क्या दिया है यहाँ पर, इस अभिक्रिया से उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा, यहाँ जो कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न हुई इसके द्वारा पाव रोटी या केक में खमीर उठाया जा सकता है। हम यही कहते हैं ना कि खमीर उठाया है। जैसे कि अगर आपको भटूरे बनाने हैं तो जो मैदा होता है, मैदे में बेकिंग पाउडर डाल देते हैं या बेकिंग सोडा डाल देते हैं, तो उससे क्या होता है कि वो थोड़ी देर तक अगर आप उस आटे को रख देते हो तो वो फूल जाता है, तो हम कहते हैं कि इसमें खमीर उठ गया आटे में। ठीक है, तो इस अभिक्रिया से उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा पाव रोटी या केक में खमीर उठाया जा सकता है और इससे ये फूलने से क्या होता है कि वो मुलायम हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, और स्पंजी हो जाते हैं। स्पंजी क्या हो जाता है? केक। ठीक है, केक जो है वो स्पंजी, स्पंजी मतलब स्पंज आपको पता होगा ना, स्पंज क्या होती है? स्पंज होती है, आप सोफे पर बैठते हो ना वो दब जाता है, ठीक है, और उठते हो तो वापस वो सीधा हो जाता है, तो वो उसके अंदर स्पंज होती है। तो ये स्पंजी का मतलब वैसा स्पंज जैसा हो जाता है कि काफ़ी दब सकता है वो। केक पेस्ट्री वगैरह आपने खाई होगी तो वो वैसा वैसा होता है, दबाकर स्पंजी जैसा। सोडियम, इसके बाद ये तो था कि बेकिंग पाउडर बनाने में इसका उपयोग किया गया, बेकिंग सोडा का उपयोग बेकिंग पाउडर बनाने में किया गया, ठीक है। और बेकिंग पाउडर जब बनाया तो बेकिंग पाउडर को गर्म करने पर क्या हुआ, ये सब हुआ, हमने पढ़ा ये, ठीक है। और इसका नेक्स्ट यूज़ क्या है बेकिंग सोडा का, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी एंटासिड का एक संघटक है। आपको याद रखना है ये अच्छे से, एंट एसिड क्या है। एंट एसिड है कि जिसका उपयोग हम जब एसिडिटी हो जाती है हमें ज़्यादा खाने के कारण या मसाले वाला खाना खाने के कारण, तो उसको शांत करने के लिए, उस एसिडिटी को ठीक करने के लिए एंट एसिड हम लेते हैं, जो कि आप घर ज़्यादातर लोग जो है वो इनो लेते हैं, ठीक है। या फिर आ, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो सोडा है उसको थोड़ा सा पानी में घोलकर वो भी पी सकते हैं। तो इस तरह से उस आ, ये चीज़ें एंट एसिड के रूप में प्रयोग की जाती हैं। लेकिन एक और मैंने आपको बताया था milk of magnesia, milk of magnesia को ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जो है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। इसका मैंने आपको सूत्र भी बताया था, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो कि एक दुर्बल क्षारक है, ठीक है। ये मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, इसका उपयोग एंटासिड के रूप में किया जाता है। लेकिन यहाँ हम क्या बता रहे हैं, इसका उपयोग भी हम एंटासिड के लिए के रूप में कर सकते हैं। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि बेकिंग सोडा का उपयोग जो हमारे घर में रखा ही रहता है मोस्टली। अब क्योंकि ये क्षारक है इसलिए ये पेट में जो एक्स्ट्रा अम्ल उत्पन्न हो गया, अम्ल तो पहले से ही होता है पेट में, लेकिन तीखा खाने के खाना खाना खाने के कारण ज़्यादा अम्ल उत्पन्न हो गया, इसलिए ये क्षारीय है और ये पेट में जो अधिक ज़्यादा अम्ल उत्पन्न हुआ है उसको उदासीन करके हमें राहत पहुंचाता है, जो पेट में जलन है वो कम हो जाती है। और लास्ट इसका है और भी ऐसे बहुत हैं, लेकिन आपको इतने ही करने हैं। इसका उपयोग सोडा अम्ल अग्निशामक किया किया जाता है। अग्निशामक क्या होता है? अग्निशामक आग बुझाने का यंत्र, ठीक है, अग्नि को शांत करने का यंत्र। तो अग्निशामक आता है एक सोडा अम्ल अग्निशामक, उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट जो हम रासायनिक पदार्थ पढ़ेंगे वो है धोने का सोडा। धोने का सोडा जो है इसका सूत्र है, मैंने आपको बताया था कि आपको सूत्र जरूर याद रखने हैं, कपड़े धोने का सोडा है ये। इसका सूत्र ये है, सोडियम कार्बोनेट डॉट लगानी है बीच में टेन एच टू ओ, ठीक है। आप सोचो कि हम सिर्फ इतना लिख दें N A two C O three, नहीं, आपको ये नहीं लिखना है, साथ में आपको डॉट लगाकर टेन एच टू ओ भी लिखना है। आपको अब दोनों का, दोनों के सूत्र में अंतर याद रखना है कि जो बेकिंग सोडा है उसका सूत्र है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है, और जो धोने का सोडा है उसका सूत्र ये है जिसमें सोडियम कार्बोनेट और साथ में दस एच टू ओ आ रहे हैं, ठीक है। तो धोने का सोडा एक अन्य रसायन है जिसे सोडियम क्लोराइड से ही प्राप्त किया जा सकता है। तो हमने ऊपर देखा कि जब बेकिंग सोडा को गर्म करते हैं, हमने अभी अभिक्रिया की थी, वहाँ पर आपको मैंने बताया था कि जब जिस खाद्य पदार्थ में बेकिंग सोडा डला हुआ है, जब उसको गर्म किया जाता है तो उसमें एक तो ये बनता है N A two C O three, sodium carbonate बनता है। धोने का सोडा नहीं बना है उसमें, सोडियम कार्बोनेट बना है, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और जल बनता है, ठीक है। ये हमने किया तो ये जो मिला ना हमें, कार्बन डाइऑक्साइड गैस तो निकल जाएगी। अगर हम बनाते हैं इसको खाने की चीज़ में ना डालकर हम अगर इससे ये बनाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल जाएगी और जो ये बचेगा ये होगा इसका घोल। जब इसमें से सोडियम कार्बोनेट का क्रिस्टलीकरण किया जाएगा तो वो हमें मिलेगा धोने का सोडा, ठीक है। तो आप देखो यहाँ दिया है सोडियम क्लोराइड से इसको प्राप्त किया जाता है। बेकिंग सोडा को गर्म करके सोडियम कार्बोनेट प्राप्त कर सकते हैं। सोडियम कार्बोनेट के पुनः क्रिस्टलीकरण से, अभी आपको यही बताया मैंने, क्रिस्टलीकरण होता है जैसे चीनी का आप घोल बनाते हो ना, चाशनी, कई बार उसको रख देते हैं तो उसमें आपको थोड़ी रख देते हैं, ठंडा होने के बाद उसमें आपको चीनी दिखाई देती है कि चीनी कहाँ से आ गई, वो तो घुल गई थी, वो क्रिस्टलीकरण हुआ है इसका, ठीक है। तो सोडियम कार्बोनेट जो हमें यहाँ से मिला बेकिंग सोडा से, उसको क्रिस्टलीकरण करके धोने का सोडा प्राप्त किया जा सकता है और ये भी एक क्षारकीय लवण है, ठीक है। और इसकी बहुत ही सिंपल सी अभिक्रिया है कि जो सोडियम कार्बोनेट हमें मिला सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से, उसको plus H ten H two O जल में जब डाला और उसका पुनः क्रिस्टलीकरण किया तो हमें ये मिल गया। क्या है आपको ध्यान रखना है ये, यहाँ पर आपको प्लस लगाना है, ठीक है, यहाँ आपको प्लस लगाना है और यहाँ पर आपको डॉट लगाना है इन दोनों के बीच में, सिर्फ ये फ़र्क है। टेन एच टू ओ क्या दर्शाता है? अब जो ये टेन एच टू है ये क्या दर्शाता है? ये ये दर्शाता है कि जो ये आ, सोडियम, जो ये खान धोने का सोडा है ना, इसके अंदर आर्द्रता है, नमी है इसके अंदर। आपको बाहर से देखने पर ये सूखा दिखाई देगा, लेकिन अंदर से वास्तव में इसमें नमी होती है। ठीक है, हाथ लगाओगे तो भी बिल्कुल सूखा होगा, लेकिन इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। इसके बाद और इसके जो सोडियम कार्बोनेट है और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये दोनों काफ़ी यूज़ होते हैं। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के यूजेस तो हम पढ़ चुके हैं, इसके उपयोग हम पढ़ चुके हैं। अब हम सोडियम कार्बोनेट यानी कि धोने के सोडे के उपयोग पढ़ते हैं। सोडियम कार्बोनेट का उपयोग आपको पता है कि धोने का सोडा मतलब धोने के लिए, ठीक है, सफाई करने के लिए, धोना भी तो सफाई करना ही होता है ना। तो इसका उपयोग कांच, साबुन और कागज़ उद्योगों में होता है। साबुन बनाने के लिए तो होता ही है, ठीक है। इसका उपयोग बोरेक्स जैसे सोडियम यौगिक के उत्पादन में होता है। बोरेक्स एक सोडियम यौगिक है, उसको बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। सोडियम कार्बोनेट का उपयोग घरों में साफ सफाई के लिए होता है और ये इम्पोर्टेंट है जल की, क्योंकि ये दो तो सेम है बिल्कुल, एक ये और एक ये, ठीक है। यहाँ पर लिखा है सोडियम कार्बोनेट का उपयोग घरों में साफ सफाई के लिए होता है और यहाँ पर उद्योग बताया हुआ है कि कहाँ पर होता है, तो उनमें एक साबुन उद्योग आप याद रख लोगे और कांच का उद्योग, तो इतना भी काफ़ी है, ठीक है। और एक ये है कि जल की स्थायी कठोरता को हटाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जल की स्थायी कठोरता क्या होती है? जैसे आपको पता है कि कई बार कई जगहों पर पानी ऐसा आता है कि उसमें कपड़े धुलते नहीं हैं, झाग नहीं बनती है बिल्कुल भी, तो उस पानी को कठोर जल कहा जाता है। तो वो जो कठोरता होती है ना, दो तरह की होती है, अस्थायी और स्थायी। अस्थायी जो जल्दी से हट जाती है, गर्म करके पानी को उसको कठोर जल को मृदु जल बनाया जा सकता है, लेकिन स्थायी कठोरता जो है वो आसानी से नहीं जाती है, उसको हटाने के लिए धोने के सोडे का उपयोग किया जाता है। तो आपको इसमें क्या याद रखना है, सभी में ही आपको मेनली क्या याद रखना है, इसका सूत्र, ठीक है, और इसकी अभिक्रिया जिससे ये बनता है और इसके उपयोग, ठीक है, दो दो उपयोग आप सबके याद रख सकते हो। तो आज हम इतना ही करेंगे इस वीडियो में। तो आपको ये अच्छे से जो जो मैंने आपको बताया है सब ध्यान से करना है। सभी रसायनों के रासायनिक सूत्र, उनके रासायनिक नाम, जिस अभिक्रिया से उनको बनाया जाता है उस अभिक्रिया का रासायनिक समीकरण और उनके कम से कम दो दो उपयोग आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। ओके।